नमस्कार दर्शकों, मैं हूं काजल। आप मुझे देख रहे हैं MNS news live पर। खबरों की ओर रुख करने से पहले मैं आपको बता दूं कि सच्ची खबरें जानना आपका मौलिक अधिकार है, क्योंकि सच जरूरी है। अब मुस्लिम महिलाओं को नहीं करना पड़ेगा तीन तलाक का सामना। लोकसभा के बाद राज्यसभा में भी बिल पास। संसद में मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक देने की प्रथा पर रोक लगाने के प्रावधान वाले एक ऐतिहासिक विधेयक को मंगलवार को मंजूरी दे दी है। विधेयक में तीन तलाक का अपराध सिद्ध होने पर संबंधित पति को तीन साल तक की जेल का प्रावधान किया गया है। विधायक सुरेंद्र सिंह ने मोदी योगी को बताया अवतार। यूपी के बालिया जिले के बोरिया विधानसभा सीट में भारतीय जनता पार्टी के विधायक सुरेंद्र सिंह ने पीएम नरेंद्र मोदी और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को अवतार बताते हुए कहा कि भगवान ने इन दोनों को हिंदुत्व की विचारधारा को बचाए रखने के लिए भेजा है। घाटे के दौर में देशी विमान कंपनियों ने कमाया लाभ, अच्छे मुनाफे में एयर इंडिया एक्सप्रेस। एयर इंडिया की low cost company Air India Express ने लगातार चौथे साल लाभ में है। तीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को एयरलाइन के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से पास हुए अकाउंट के अनुसार एयर इंडिया एक्सप्रेस ने दो हज़ार अठारह उन्नीस में एक सौ उनसत्तर करोड़ रुपए का शुद्ध मुनाफा कमाया है। MNS news live की खबरें देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से M N S Hindi app download करें और इस channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।